CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
कि हम लोग यहाँ नेटवर्किंग की बड़ी दिक्कत रहती है। हम लोग मोबाइल नेटवर्किंग की आ, बहुत से लोग हैं जो घर में बात नहीं कर पाते हैं, इंटरनेट चलाना तो दूर की बात है।
मोबाइल नेटवर्क कह रहे हैं। हम्म।
हम लोग के गांव में मुख्य रूप से गंगा जी का जो क्षेत्र है ये कटान पीड़ित क्षेत्र है।
हम्म।
इसमें कई परि, परियोजनाएं आई हैं, मगर कोई भी परियोजना अभी उतनी सार्थक सिद्ध नहीं हुई है। हर साल हम लोग कटान से पीड़ित रहते हैं। यहाँ से बहुत सारे गांव हैं जो कटान में विलीन हो चुके हैं।
हम्म। ये मुद्रा लोन वगैरह की जो बात हुई थी छोटे व्यापारियों के, उसका कुछ फ़ायदा मिला आपको?
ना ना कुछ कुछ लाभ नहीं हुआ, कुछ लाभ नहीं।
कुछ लाभ नहीं हुआ।
बीजेपी सरकार में बस एक ही खामियां है कि जितने भी युवा युवा वर्ग के हैं, पढ़े लिखे हैं, हम भी हमें हम भी एम ए किए हैं, ज्योग्राफी से किए हैं, ठीक है, लेकिन इस सरकार में बस एक ही कमी है कि यहाँ पर रोज़गार नहीं है।
हम्म।
कुछ काम यहाँ पे किए हैं लेकिन काम धरातल रूप पे उतरा नहीं है।
हाँ जी।
वो गंगा जी थी, कट गई, जितना काम था सारा प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया।
हाँ। हाँ।
अभी कुछ बचा हुआ है शेष अवशेष उसका।
जी। हाँ हाँ।
तो हमारे समझ से जो जनता के बीच में हो वो कैंडिडेट सही रहता है।
देखिए, हम लोग तीन गांव गंगा जी के कटान में है।
हाँ जी।
इस पर कोई का निगाह नहीं है।
हम्म।
लोग निगाह करते हैं और सरकार पैसा देती है, वो पैसा को आधा लोग लूट करके यहाँ से लोग लेकर चले जाते हैं, कोई काम नहीं हो रहा है।
आगे क्या प्लान है इस सरकार में तो रोज़गार वोज़गार कुछ मिल नहीं रहा है।
हम्म।
हाँ, और जब चार साल वाले भी कर दिए ये लोग, आर्मी एयरफोर्स ने भी।
क्या लग रहा है इस बार क्या होने वाला है?
इस बार भी देखिए क्या होगा। पांडे जी भी तक पांडे जी भी टक्कर में हैं, पांडे जी भी टक्कर में हैं और नीरज शेखर भी है।
आपको क्या? हाँ बोलिए बोलिए। हम्म। CCA में आपका स्वागत है। हम अभी बलिया लोकसभा में हैं। बलिया लोकसभा के ये बिल्कुल बिहार और यूपी के बॉर्डर पर ही कहीं बहुत करीब हैं। ये बहरिया विधानसभा है। मुख्य रूप से यहाँ पर ब्राह्मण बहुल विधानसभा है और जिस गांव में हम हैं उसका नाम है दुबे छपरा। बलिया लोकसभा के अपने एक बड़ा इतिहास भी है, क्रांतिकारी धरती भी है एक तरीके से। जेपी आंदोलन का भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा असर था इमरजेंसी के वक्त। और यहाँ के एक पूर्व प्रधानमंत्री भी हमारे मुल्क के चंद्रशेखर जी भी यहीं से जीत कर आए थे। बल्कि इस बार भाजपा से उन्हीं के ही पुत्र नीरज शेखर जी को इस बार टिकट मिला है। सपा से यहाँ पर सनातन पांडे जी को टिकट मिला है और बसपा से लल्लन और बसपा से और बसपा से लल्लन या हाँ, और बसपा से लल्लन यादव जी को टिकट मिला है। मुख्य रूप से जहाँ पर हम अभी हैं दुबे छपरा गांव में, मुख्य रूप से यहाँ एक ब्राह्मण बहुल गांव है। ज़्यादातर हम ब्राह्मण समाज के लोगों से बात करेंगे, लेकिन और समाज के भी लोग हैं, सभी की राय जानने की कोशिश करेंगे कि इस चुनाव में क्या रुझान है, आ, कौन से मुद्दे आ, रखे जाएंगे जहन में, कौन से मुद्दे ज़्यादा हावी होंगे इस बार चुनाव में वोट करते समय। जी नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार सर, राकेश कुमार गुप्ता।
राकेश जी क्या करते हैं
मैं गवर्नमेंट टीचर हूँ प्राइमरी स्कूल में।
आप? आप गवर्नमेंट टीचर है प्राइमरी स्कूल में, तो अभी ड्यूटी चल रही है आपकी?
अभी हॉलीडे हो गया है बीस तारीख से, तो अभी छुट्टियां हैं।
क्योंकि कुछ चीज़ों पर तो फिर, क्योंकि आप सरकारी ड्यूटी करते हैं तो शायद कुछ चीज़ों पर तो श, आप शायद नहीं खुलकर बोल पाएंगे।
नहीं, हम लोग नियमावली के तहत ही कुछ बात कर सकते हैं।
वही वही इसलिए मैं आपसे सीधा सीधा ये तो नहीं पूछूंगा आप वोट कहाँ कर रहे हैं, लेकिन मुद्दे क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट है, खास करके क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में आप पढ़ा रहे हैं। काफ़ी शिकायतें आई हैं जहां हम पूरा मतलब पश्चिम uttar pradesh से पहले चरण तक होते होते अब यहाँ आखिरी चरण तक पहुँचे हैं, और शिक्षा व्यवस्था की, सरकारी शिक्षा व्यवस्था के भी बहुत बड़े सवाल आए हैं, बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं, लेकिन आप लोगों के लिए कौन सा सबसे मुखर मुद्दा रहने वाला है इस चुनाव में?
आ, हम लोगों के कर्मचारी संगठन ने तय किया है कि वोट फॉर ओपीएस। हम लोग ओपीएस की लड़ाई कर रहे हैं, तो जो गवर्नमेंट ओपीएस दे रही है उसी गवर्नमेंट के साथ हम लोग हैं।
हम्म
वैसे ओपीएस भी है और सर्वप्रथम हम लोग का देश भी है, तो हम लोग दोनों चीज़ों को देखते हैं कि हम लोग का देश किस में विकास करेगा। विकास सबसे बड़ी मुद्दा है हमारे देश में।
हम्म हम्म तो ओपीएस तो खैर ओल्ड पेंशन स्कीम की एक बहुत बड़ी मांग है, खासकर कि सरकारी कर्मचारियों से एक बहुत बड़ी मांग है, और आजकल वो सरकारी वैकेंसीज भी इतनी कम निकल रही है, कॉन्ट्रेक्चुअलाइजेशन भी इतना हो गया कि लोगों की इतनी देर से परमानेंट बनती है नौकरी की फिर न्यू पेंशन स्कीम के तहत कईयों की बहुत कम भी पड़ जाती है पेंशन्स। ये बताइए फिर ओपीएस, अब मैं आपसे ये तो नहीं पूछूंगा आप किसको वोट करने वाले हैं, क्योंकि ये दर्शकों को भी सबको पता है कि ओल्ड पेंशन स्कीम का वायदा कौन कर रहा है, कौन सी पार्टियों ने सरकार में आके ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करी भी है। आ, लेकिन इस चुनाव में फिर उसके तहत ओपीएस का मुद्दा, मैं बस ये जानना चाह रहा हूँ कि कितना आ, कितना बड़ा मुद्दा कर्मचारियों के लिए देश भर में है, सरकारी कर्मचारियों के लिए।
अटेवा एक संगठन है जिसमें विजय दीनबंधु जी हम लोग के अध्यक्ष हैं। उन्हीं के नेतृत्व में हम लोग पूरे देश में ये ओपीएस की लड़ाई लड़ रहे लड़ रहे हैं।
हम्म
तो जो गवर्नमेंट साथ दे रही है हम उस गवर्नमेंट के साथ हैं।
हम्म तो आप कह रहे हैं एक राष्ट्रीय मुद्दा है ये, सारे कर, सारी कर्मचारियों के लिए है, सिर्फ यूपी तक सीमित नहीं है।
वैसे राष्ट्रीय मुद्दा है जी, नहीं, पूरी राष्ट्रीय मुद्दा है ये, और इस मुद्दे पे हम लोग संघर्ष कर रहे हैं।
हम्म
अब देखते हैं हम लोग का संघर्ष कहाँ तक सफल होता है।
सफल होता है।
और गांव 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 के भी क्या मुद्दे हैं?
हम लोग के गांव में मुख्य रूप से गंगा जी का जो क्षेत्र है ये कटान पीड़ित क्षेत्र है।
हम्म
इसमें कई परि परियोजनाएं आई हैं, मगर कोई भी परियोजना अभी उतनी सार्थक सिद्ध नहीं हुई है।
हम्म
हर साल हम लोग कटान से पीड़ित रहते हैं। यहाँ से बहुत सारे गांव हैं जो कटान में विलीन हो चुके हैं।
हम्म हम्म।
सरकार ने कई सारे प्रोजेक्ट निकाले हैं, मगर वो प्रोजेक्ट अभी पूरे नहीं हो पाए हैं।
मतलब कागज़ पर हैं या अमल हो ही नहीं रहे हैं या आधे अधूरे अमल हो रहे हैं?
जिस आधे अधूरे अमल हुए हैं।
हम्म
एक वो ड्रेजिंग सिस्टम से वो बनाने वाला था नहर टाइप का, वो काम अभी अधूरा पड़ गया।
हम्म हम्म
फिर हम लोग के यहाँ पे जो घाट था वहाँ पिचिंग का कार्य होना था, वो भी अभी लगभग अधूरा ही पड़ा हुआ है।
हम्म। अच्छा ये अच्छा तो ये मतलब एक, क्योंकि गंगा जी के किनारे पर इतने सारे गांव हैं तो ये एक डर रहता भी है फिर।
जी जी जी।
आ, ये बताइए एक और, हाँ कुछ और आप बताना चाहें?
हाँ जी, दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग यहाँ नेटवर्किंग की बड़ी दिक्कत रहती है।
हाँ,
हम लोग मोबाइल नेटवर्किंग की आ, बहुत लोग हैं जो घर में बात नहीं कर पाते हैं।
मोबाइल नेटवर्क कह रहे हैं। हम्म
इंटरनेट चलाना तो दूर की बात है। पैसा जी, पैसा हम लोग वही देते हैं जो दिल्ली, मुंबई, लखनऊ के लोग पैसा पे करते हैं, मगर हम लोग अच्छे से मोबाइल का यूज़ नहीं कर पाते हैं।
अच्छा।
आपको मोबाइल से बात करना है तो आप आउटसाइड ऑफ द हाउस आएंगे या कहीं जाके दूसरी जगह आपको बात करना पड़ेगा।
हम्म
इंटरनेट भी वैसा ही चलता है।
ये क्या आपके गांव की दिक्कत है या पूरे बहरिया में कई सारे क्षेत्र की दिक्कत?
मुख्य रूप से ये हम लोगों के क्षेत्र की बात है। हम लोगों ने कई बार कंप्लेंट किया है हर कंपनियों में, तो कुछ इंजीनियर्स भी आए थे तो उन्होंने वायदा करके गया है कि आपकी नेटवर्किंग ठीक करा दी जाएगी, मगर अभी तक कुछ हुआ नहीं है।
तो कई सारे गांव के हैं। हम्म चलिए, डिजिटल इंडिया का वादा अगर हो रहा है तो आ, इन मुद्दों पर कोई बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे बन जाते हैं, खासकर कि जब डिजिटल इंडिया की इतनी बात हो रही है, अगर गांव तक नेटवर्क ही ढंग से नहीं बन रहा है तो फिर इंटरनेट का कैसे ढंग से इस्तेमाल करेंगे। बिटिया आपसे भी हम बात करके जाएंगे, हैं अभी आप जाना मत कहीं। <laughs> हाँ जी साहब, फिर आपसे बात करते हैं। जी साहब नमस्कार, क्या नाम हुआ आपका?
पंडित अजीत तिवारी।
हाँ जी अजीत जी, आ, मैं पूछ सकता हूँ क्या करते हैं?
मैं तो कर्म कांड करता हूँ सब, कर्म कांड करता हूँ।
अच्छा,
और जी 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 जी।
आप पंडित जी हैं मतलब हैं। हम्म ठीक है। तो ये बताइए, आप कर्मकांड करते हैं, धार्मिक व्यक्ति हैं, आ, कहीं ना कहीं धर्म से ही आपकी ज़िंदगी जुड़ी हुई है, तो बहुत सारी बातें धर्म के नाम पर की गई हैं पिछले पाँच दस सालों में। वो आपको एक पंडित जी होने के नाते आपको कितना मतलब वो सही गलत लगता है?
देखिए, धर्म के नाम पर तो दुष्प्रचार इस देश में
हम्म
जितनी तेज़ी से बढ़ रहा है
हम्म
और इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय मिशनरियाँ, चाहे ईसाई संगठन हो, मैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष आरोप नहीं लगा रहा हूँ, आप ही लोगों के माध्यम से देखने सुनने को मिलता है।
हम्म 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 हम्म
धार्मिक जो है सनातन धर्म में, सनातन धर्म हमारा, इसमें हमें दृढ़ विश्वास है और सनातन धर्म आज पूरे विश्व में एकता में समेट रहा है सबको।
हम्म। हम्म। ये बताइए, एक आपकी पार्टी है जो सनातन धर्म की बात करती है, दूसरे आपके जो उम्मीदवार हैं उनका नाम ही सनातन पांडे है। अब कौन से सनातन की तरफ जा रहे हैं आप?
मैं तो पहले ही बता दिया कि जो सनातन धर्म के, देखिए सनातन धर्म के नाम पर वोट बैंक राजनीति करने वालों को मैं नहीं जाता हूँ।
हाँ हाँ, बता दीजिए। हाँ। अच्छा।
जो सनातनी भी देखे वो सनातनी मार्ग पर चले, मैं उसकी बात करता हूँ।
हाँ जी, आप उनकी इस बात करते हैं।
ये तो राजनीतिक है जो ये, ये लोग है, राज, राजनीति राजनीति का समय है तो इसमें जो है इसको मुद्दे बना देते हैं, स्थानीय मुद्दे गायब हो जाते हैं, स्थानीय मुद्दे गायब हो जाते हैं।
समझ गए, समझ ठीक, समझ गए, समझ गए। स्थानीय मुद्दे गायब हो जाते हैं। तो आप कह रहे हैं सनातनी धर्म, सनातनी, सनातन जो अपनी ज़िंदगी में अमल कर रहे हैं आप उनके साथ है, ना कि जो सनातन के नाम पर राजनीति कर रहे हैं।
जातिवाद में अमल कर रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। सनातन के नाम पर राजनीति करने वालों को जो है यहाँ पर बहिष्कार किया जाएगा।
ठीक है, चलिए
मैं स्वयं बहिष्कार करता हूँ, व्यक्तिगत रूप से बहिष्कार करता हूँ
चलिए, ये जनता समझ गई अब क्या कहना चाह रहे हैं आप इससे आगे मैं, ठीक है।
जी।
आपका नाम क्या हुआ? धन संतोष क्या करते हैं?
संतोष कुमार। मोटर मैकेनिक हैं, टू व्हीलर का।
मोटर मैकेनिक हैं। तो बताए, आपकी खुद की वो है या किसी और के उस पर?
ना ना खुद किया है।
खुद की है। तो आपकी अपनी मतलब एक किस्म की बिज़नेस है। अ, दस एक साल कैसे रहे हैं आपके लिए बिज़नेस के लिए?
देखिए कोरोना के पहले तो बहुत अच्छा था, ठीक।
हम्म।
उसके बाद बिजनेस में धंधा में मन, हाँ मंदी है,
डाउन रहा है। तो कुछ पिकअप हुआ उसके बाद से? लेकिन खास नहीं।
कोई कुछ खास नहीं हुआ।
हम्म। तो ये बताइए फिर, ये मुद्रा लोन वगैरह की जो बात हुई थी छोटे व्यापारियों के, उसका कुछ फ़ायदा मिला आपको?
ना ना कुछ कुछ लाभ नहीं हुआ, कुछ लाभ नहीं।
कुछ लाभ नहीं हुआ। चुनाव आने वाला है, आपकी उंगली कहाँ जाएगी?
हम सनातन पांडे को देंगे।
अच्छा, सनातन पांडे सपा से जो है, ठीक है। तो ये बताइए, पिछली बार कहाँ गए थे?
हाँ पिछली पिछली बार हम भाजपा को दिए थे।
पिछली बार बात, तो क्यों बदलाव आ रहा है?
हाँ हाँ बदला रहे हैं, कुछ ऐसी ऐसी कुछ बातें हो रही हैं
बदलाव क्यों आ रहा है? हम्म।
जो कोई बात कर रहा है तो टोन में बात कर रहा है, इसलिए।
हम्म। मतलब कैमरे पर वो बातें की नहीं जा सकती क्या जो हो रही हैं?
हाँ ना ना जैसे जैसे वो होता है ना, जैसे कोई पार्टी से आ गया, समझ रहे हैं कि मतलब ये हमारे ही घर खानदान के हैं सब,
<laughs> हम्म। हम्म, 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 समझ गए।
समझ रहे हैं ना।
ठीक है, ठीक है। तो आप क्या मतलब मैं ये पूछ रहा हूँ कि कहीं ना कहीं क्या आप जब खानदान कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं बिरादर के नाम से जा रहे हैं या?
ना देखिए हम बिरादर के नाम से नहीं जा रहे हैं, ठीक है ना।
हाँ।
सपा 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 है हमारे, सपाई भी नहीं है, आ भाजपा हमारे पिताजी कांग्रेसी थे, ठीक है,
हम्म। हम्म। अच्छा, लेकिन आप भाजपा में गए थे बीच में।
आ भाजपा में गए थे ना, टोटल परिवार गए थे भाजपा में, ठीक है।
हाँ। अच्छा, अच्छा।
हाँ इस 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 इस, इस समय मतलब।
लेकिन इस बार, इस साल, इस बार आप परिवर्तन चाह रहे हैं। ठीक है।
नमस्कार जी, क्या नाम हुआ आपका?
जी, पिंटू कुमार नाम है मेरा।
पिंटू जी, क्या करते हैं पिंटू जी?
जैसे हम गाड़ी का डीलर हैं, ठीक है, गाड़ी खरीदते बेचते हैं, सेकंड ओनर गाड़ी खरीद लाते हैं और बेचते हैं।
अरे इसके बाद ना एक बार मेरी गाड़ी देखना, बेचने की सोच रहा हूँ इलेक्शन के बाद, ज़रा बताना कितना प्राइस ठीक होगा, फिर आपका नंबर भी लेंगे। हाँ बताइए।
तो जैसे कि हम गाड़ियों का मतलब बिजनेस किए हैं, जैसे सेकंड हैंड गाड़ियाँ मतलब दूसरे शहर शहर से लाकर हम अब यहाँ पे बेचते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो अब हमारे भैया जो है और हमारे छोटे भाई भी है, मतलब कुछ हमारे गांव का जो है प्रॉब्लम बताए आपको, तो उसके एवज़ में हम भी बताना चाह रहे हैं, ठीक है।
जी जी। जी जी बताइए।
जैसे अब ये चुनाव का माहौल जो चल रहा है, जैसे कि अभी हमारे भाई जो है बात कर रहे थे कि जैसे कि गंगा नदी जो है पास में आ गई है और कटान हो गया, वहाँ पर अच्छे तरीके से काम नहीं हो रहा है।
जी।
तो हम एक बात ये बताना चाह रहे हैं कि जब से कटान हो रहा है उससे पहले जो जिनका सरकार था, जैसे कि कांग्रेस की सरकार था और स्टेट में था सपा सपा के या तो कभी मायावती का, उससे पहले का काम क्यों नहीं हुआ, ये बताइए।
हम्म। तो आप कह रहे हैं काम हो ही नहीं रहा है, कोई भी सरकार हो।
नहीं, बिल्कुल नहीं, काम हो रहा है वहाँ पे, कौन कह रहा है काम नहीं हो रहा है?
हम्म।
अगर काम नहीं होता तो दुबे छपरा गांव का अस्तित्व खत्म हो गया होता, ठीक है।
अच्छा। हम्म।
तो हम ये हम बताना चाह रहे हैं कि अगर कोई कह रहा है कि यहाँ पे कटान के लिए कोई काम नहीं हो रहा है, तो ये सब सरासर गलत बात है, ठीक है।
ठीक है। आपका मानना है काम हो रहा है, पहले के मुकाबले ज़्यादा हो रहा है।
हाँ बिल्कुल काम हो रहा है, अगर नहीं काम हुआ होता तो दुबे छपरा, गोपालपुर, उदय छपरा, तमाम ऐसे जो गांव है उनका अस्तित्व खत्म हो गया होता।
ठीक है। अच्छा। हम्म। तो चलिए ये बताइए फिर, आपके हिसाब से काम हो रहा है, चुनाव में क्या मुद्दे होने वाले हैं? क्या ये जो गंगा के कटान का सवाल है, ये आप जो कह रहे हैं काम हो रहा है, क्या आपके वोट को वो प्रभावित करेगा? कहाँ जाने की सोच रहे हैं इस चुनाव में?
नहीं देखिए, ये तो मान के चलिए कि एक आम मुद्दा हो गया, जैसे कि आज से नहीं है, ये वर्षों से चला आ रहा है।
नहीं नहीं, गंगा जी के तो आसपास बिहार और इस इलाके में कई सारे गांव हैं, उनको काफ़ी दिक्कत होती है।
हाँ बिल्कुल,
हाँ बताएं।
ये तो वर्षों से चला रहा है, लेकिन मेन फैक्ट ये है ना कि जैसे कि कोई भी पार्टी हो, कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो या भाजपा ही हो, क्यों ना हो, उनमें कुछ ना कुछ खामियां ज़रूर होती है, ठीक है, खामियां कुछ ना कुछ ज़रूर होती है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। नहीं बिल्कुल होती है, हाँ। हम्म।
बीजेपी सरकार में बस एक ही खामियां है कि जितने भी युवा युवा वर्ग के हैं, पढ़े लिखे हैं, हम भी हमें हम भी एम ए किए हैं, ज्योग्राफी से किए हैं, ठीक है, लेकिन इस सरकार में बस एक ही कमी है कि यहाँ पर रोज़गार नहीं है।
हम्म। हम्म।
रोज़गार के नाम पे
ये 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 नाराज़गी हमको पश्चिम यूपी से ला यहाँ तक सब में नज़र आई है।
हाँ,
जो लोग भाजपा के खिलाफ भी हैं, जो पक्ष में भी हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि रोज़गार के चक्कर में बहुत नाराज़गी है।
लेकिन आ, लेकिन इसके अलावा जो है ये बीजेपी पार्टी जो है हमारे देश को लेकर चल रही है, हमारे हिंदुत्व को लेकर चल रही है। तो हम ये भी बताना चाह रहे हैं कि जो हमारे देश के साथ होगा, जो हमारे हिंदुत्व के साथ होगा, हम उसके साथ हैं।
हम्म, तो आप किसके साथ हैं?
जी बी हाँ, बीजेपी के साथ पे।
भाजपा के साथ हैं, बीजेपी के साथ हैं। चलिए ठीक है।
यहाँ पंडित जी ने कहा था कि जो सनातन धर्म का राजनैतिकरण करता है उसके खिलाफ हैं, लेकिन आप इसका ठीक उल्टा कह रहे हैं कि जो उसका राजनीतिकरण कर रहे हैं आप उसके साथ हैं।
नहीं, ऐसा वो बता रहे थे ना कि जो सनातन धर्म पे जो चल रहा है, जिस रास्ते पे चल रहा है, वो वो बताया कि वो उनके साथ है। हम भी वही बात बोल रहे हैं कि जो सनातन को आगे बढ़ावा देगा उनके साथ चलेगा, हम भी उसके साथ हैं।
ठीक है, चलिए, ये लंबी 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 वार्तालाप है, ये कभी इत्मीनान से करेंगे। अभी तो मैं बस समझने आया हूँ कि मुद्दे क्या हैं उस पर। जी बाबूजी प्रणाम। जी बाबूजी, क्या नाम हो आपका?
नरेंद्र दुबे।
नरेंद्र दुबे जी, ये बताइए, अभी चुनाव आने वाला है, आपके गांव में पिछली बार अगर मैं गलत नहीं हूँ, गांव ही नहीं इस पूरे रीजन में ज़्यादातर वोट लोकसभा में 19 में तो भाजपा पे गए थे, क्या रुझान वही है, कुछ बदल रहा है?
वही रुझान है हमारा,
वही रुझान है आपका या आसपास भी?
आसपास भी हाँ।
अच्छा, क्योंकि कुछ अलग भी सुनने को आया है
ना। हम लोग सनातनी को भाई पूजते हैं, हमारे सनातन धर्म को हम लोग मानते हैं, इसमें प्रेम है सनातन में।
अच्छा,
और
नहीं तो एक चीज़ बताइए, ये मैं समझना चाह रहा हूँ, दो हज़ार उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ था हमारा, तब से लेकर आज तक सनातन धर्म तो वहीं का वहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो गया सनातन धर्म या मतलब कुछ ऐसा हो गया कि मतलब सनातनी इस देश को छोड़ के भाग रहे हैं या कोई ऐसा हो रहा है। क्या आपको लगता है कि पहले सनातन धर्म पर कोई खतरा था?
अब खतरा है, पहले खतरा नहीं था, अब खतरा है। जो कुछ लोग ऐसे सनातन धर्म पर अपना विरोध बात कर देते हैं कि हिंदू कोई धर्म नहीं है।
हाँ, तो वो जिसकी आप बात कर रहे हैं कि वो धर्म नहीं है, जो कह रहे थे, वो तो एक राजभर जी जो हैं, वो तो इसी जिस पार्टी की आप बात कर रहे हैं उसी के साथ उनका गठबंधन है।
हाँ, तो मैं ये तो राजनीति, हम राजनीतिक आदमी नहीं है, हम आध्यात्मिक आदमी हैं।
ले। अच्छा,
हाँ हाँ, हम राजनीतिक व्यक्ति नहीं हैं, हम एक अध्यात्म से जुड़े हैं, हम आध्यात्मिक आदमी हैं।
हाँ हाँ हाँ,
थोड़ा बहुत मैंने राजनीति के बात कर लेते हैं, वो बात परिस्थिति बस, लेकिन हम आध्यात्मिक आदमी, हम मानव धर्म को मानते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, मानव धर्म को आप मानते हैं, वही सबसे खूबसूरत धर्म है। मतलब हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी हो, ईसाई हो, सिख हो, मानवता में जो नहीं मानता है वो कौन से धर्म में मानता है फिर?
हम इसलिए हम अध्यात्म गए, हमारा कोई ना जाति है ना कोई, बस मनुष्य एक हम है।
हाँ, मनुष्य एक है। तो ये बताइए फिर अब किसको इस बार आप कह रहे हैं भाजपा पे ही जाएंगे, लेकिन ठीक है, पहले भी भाजपा पे ही जाते थे?
हम पहले भी हम भाजपा पर जाते थे।
भाजपा पे जाते थे और वही हिंदुत्व के नाम पर है।
हाँ, वहाँ हिंदुत्व के नाम पर है।
ये बड़ा अलग मुद्दा है, ये समझना पड़ेगा कभी। जी साहब नमस्कार, आपसे भी बात करते हैं। नहीं कुर्सी है, नहीं नहीं ठीक है, हाँ नहीं कुर्सी का ही खेल है सारा, इसको कभी छोड़ना नहीं चाहिए। सॉरी, माफ़ करिए, आपको लग गई।
हाँ जी, बताइए जी, क्या नाम हुआ?
जितेंद्र दुबे।
जितेंद्र जी क्या करते हैं?
हम प्राइवेट जॉब करते हैं।
प्राइवेट जॉब कहाँ पे?
कंस्ट्रक्शन लाइन की कंपनियां हैं, ऑल इंडिया बेसिस पे काम करती है, जहां भेजती है वहां जाते हैं।
हम्म। अच्छा अच्छा, तो आप कंस्ट्रक्शन बिजनेस में हैं। ये एक बिजनेस है जिसका काफ़ी बूम रहा है पिछले सालों में, मतलब हाँ, बट क्या आपके अनुभव इस सरकार में रहे हैं और इस चुनाव में क्या सोच रहे हैं?
चुनाव में तो मोदी जी के नाम पे वोट पड़ेगा और हमारे यहाँ से भी पड़ेगा, बाकी जहाँ से है वहाँ से तो है ही है, यहाँ से पूरा मोदी जी के तरफ में ज़्यादा रुझान है।
हम्म। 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 चलिए ये बताइए, थोड़ा सा इस बार बिखराव भी लग रहा है, जो आप कह रहे हैं मोदी जी के नाम पर आप वोट कर रहे हैं, थोड़ा सा बिखराव भी लग रहा है। हम एक दो और भी गांव गए थे, तो क्या ये कुछ इसके नाम पर कुछ यहाँ कैंडिडेट या इस बार इस बार कुछ बिखराव देख रहे हैं वोटों में पिछली बार के उन्नीस के मुकाबले?
बिखराव तो बिखराव तो है, लेकिन हमको नहीं लग रहा है कि बिखराव से कुछ फ़र्क पड़ेगा बीजेपी पे, क्योंकि ये कैंडिडेट जो है नीरज शेखर, ये हमारे हमारे समझ से बाहर है, लेकिन आदमी मोदी जी को देख करके वोट उनको देगा।
हाँ। हम्म। पिछली, हाँ। अच्छा, आप नीरज शेखर कैंडिडेट को नहीं पसंद कर, तो कौन से कैंडिडेट को पसंद कर रहे हैं?
ना। कैंडिडेट जो सामाजिक तौर पे रहा हो जनता के बीच में, उसका हम सपोर्ट करते हैं।
कौन है? तो कौन है यहाँ पर अभी जो सामाजिक तौर पे जनता के बीच में रहा है?
अब सामाजिक तौर पे जैसे कि क्षेत्र में सुरेंद्र सिंह हो गए, वो सामाजिक तौर पे सबके सामने नहीं मिला, तो ये चीज़ है, पार्टी को सर्वे करा करके क्षेत्र में देखना चाहिए।
हाँ जी, उनको तो टिकट मिला नहीं, चलिए। हाँ
पार्टी तो खुद अपना सर्वे करती है और कैंडिडेट घोषित कर देती है।
जी।
तो सुरेंद्र सिंह जी जो है काम किए हैं हमारे क्षेत्र में, और हो सकता है कि राष्ट्र में आ जाते सांसद के कैंडिडेट बन करके, तो हम लोग को और आसान हो जाता है।
हम्म।
कुछ काम यहाँ पे किए हैं, लेकिन काम धरातल रूप पे उतरा नहीं है।
हम्म। हाँ जी।
वो गंगा जी थी, कट गई, जितना काम था सारा प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया, अभी कुछ बचा हुआ है शेष अवशेष उसका।
हाँ। हाँ। जी हाँ। हाँ।
तो हमारे समझ से जो जनता के बीच में हो वो कैंडिडेट सही रहता है।
हम्म।
बाद बाकी जो भी है
तो कैंडिडेट तो आपके पसंद का आया नहीं, तो आप कैंडिडेट पर नहीं, आप प्रधानमंत्री जी के लिए सीधा वोट कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री मोदी जी को देख करके हम लोग दे देंगे
चलिए ठीक है, तो मतलब आपका वोट इस बार कैंडिडेट पर नहीं है।
ना ना।
अच्छा, अब ये मेरे को बताइए, अगली बार भी कैंडिडेट पसंद नहीं आया तो फिर से प्रधानमंत्री अमित शाह जी को देखकर वोट कीजिएगा?
हाँ, मोदी जी को ही देख करके वोट।
नहीं, अगली बार तक कहाँ मोदी जी फिर प्रधानमंत्री जी ना अमित शाह, अच्छा।
नहीं रहेंगे तो देखा जाएगा, चेहरा कोई बढ़िया आएगा बीजेपी में तो दिया जाएगा, चेहरा नहीं होगा तो उसका हाँ बदलाव हो सकता है।
हम्म, तो फिर बदलाव हो सकता है। ठीक ठीक। आह, आइए, आप भी आइए, अरे इधर आइए। क्या नाम हुआ?
अमित अमित पटेल।
अमित पटेल। क्या करते हो अमित?
अभी तो हम पढ़ाई कर रहे हैं।
क्या पढ़ रहे हो?
अभी इंजीनियरिंग कर रहे हैं।
इंजीनियरिंग कर रहे हो, ठीक है। तो ये बताइए प्राइवेट में या सरकारी में?
अभी इंजीनियरिंग कर ना रहे हैं, अभी इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे हैं।
हाँ, अच्छा, अभी एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है,
एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है, दिए भी थे और फिर देना है।
नहीं हुआ। कितना उम्र है अभी?
उम्र ट्वेंटी प्लस।
तो अभी आ, ये इस बार तो मतलब वोट करोगे आप, पहली बार वोट करने वाले हैं लोकसभा में, मुबारक।
हाँ हाँ।
<laughs> तो ये बताइए, क्या नाम बताया था?
अमित अमित पटेल।
अमित पटेल। अमित मुझे ये बताओ, आपका जब से इंटर ख़त्म हुआ है, कितनी बार सरकारी उसके लिए अप्लाई किए हो नौकरियों के लिए?
हम्म। मैं एक्चुअली अवेलेबल ही नहीं हूँ सरकारी नौकरी के लिए, कुछ प्रॉब्लम्स है।
क्यों? अच्छा, फिज़िकली कुछ प्रॉब्लम?
फिजिकली फिजिकली प्रॉब्लम है।
हम्म, तो उसका कुछ आपको बेनिफिट मिल रहा है?
फिजिकली प्रॉब्लम का है, इसका क्या बेनिफिट मिलेगा?
हम्म, होता है ना बहुत सारी, मतलब उस तरह की विकलांग उस तरह की स्टाइपेंड्स वगैरह मिलता है।
हाँ हाँ, उसमें थोड़ी सी मिलती है, उसमें तो सबको मिलता है, मुझे भी।
हाँ हाँ, आपको भी मिल रहा है, ठीक है। तो ये बताइए फिर, क्या अभी आप कैसे रहे हैं आपके हिसाब से? आप नौजवान हैं, कितना आपके गांव में, क्योंकि रोज़गार तो बड़ा मुद्दा होता है नौजवानों का, आगे भी किसी ने वो सवाल उठाया था, कितना आपके लिए वो मुद्दा है, कितना बड़ा?
हाँ। देखिए अभी रोज़गार के तो मुझे उतना नॉलेज है नहीं, उतना रोज़गार पर मैं बात भी नहीं कर सकता।
हाँ, ठीक है।
लेकिन जो बाहरी रिलेशन है ना, कंट्री के बाहर वाली रिलेशन, वो मुझे बहुत अच्छी लग रही है इस बीजेपी में।
हम्म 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 हम्म।
और देश के अंदर तो सडनली कुछ बदलने वाला नहीं है, चाहे पीएम कोई भी हो।
अमित ये मुझे समझाओ, आप जो कह रहे हो बाहरी रिलेशन, कौन सा, मतलब मैं समझना चाह रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग ये बीच बीच में बोलते हैं, भाजपा के कई समर्थक बोलते हैं, ये बाहरी रिलेशन कौन से हमारे बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है, कौन सा कहाँ पर आया, किसी देश में, रशिया में, अमेरिका में, कहाँ पर आप देख रहे हैं कि बहुत फ़र्क आया है?
बहुत जगह देख रहे हैं, सोशल मीडिया पर देख रहे हैं और क्या।
सोशल मीडिया पर देख रहे हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, ये भी एक बड़ी घातक यूनिवर्सिटी शुरू हुई है।
अब हम गए थोड़ी है, अब हम कहीं गए नहीं है ना, तो सोशल मीडिया पे ही देखेंगे।
हाँ, अब हमारी हमारी राय है अमित, नहीं नहीं देखिए, बिल्कुल सोशल मीडिया आज के दौर में बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, सबके पास पहुंचती है। लेकिन सोशल मीडिया मैं आपको इसलिए भी बता रहा हूँ क्योंकि सोशल मीडिया पर ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसे ऐसे कई बार झूठ भी फैले हैं जिससे दंगे भड़क गए।
नहीं, झूठ मीडिया पे फैलते हैं।
सुनिए सुनिए मेरी बात सुनिए, कई बार दंगे भी भड़क गए क्योंकि लोगों ने सवाल नहीं उठाया जो सोशल मीडिया पर आया, और वो मान गए उस चीज़ पर और हिंसा करने निकल गए। तो मेरी बस आपसे ये राय है कि सोशल मीडिया पर जो भी आता है, अगर आपके पास इंटरनेट है तो व्हाट्सएप और फेसबुक के अलावा भी एक पूरा एक पूरा क्या कहते हैं उसका, एक ज्ञान का माया जाल है, उस सागर है, महासागर है उस इंटरनेट पर, गूगल वगैरह पर जाएं तो जो भी आपको सोशल मीडिया पर आ रहा है उसकी पुष्टि करने ज़रूर जाएं आप।
हाँ, पुष्टि करके बोल रहे हैं हम, पुष्टि करने के बाद कर रहे हैं।
इंटरनेट हाँ, कहाँ पुष्टि किया है, कौन से देशों का आप बताइए पुष्टि किया है, बताइए कहाँ पर हमारा बहुत अच्छा स्टैंडिंग सुधरा है, मैं ये समझना चाह रहा हूँ।
पूरा सुधरा है भाई, पूरा।
बताइए कोई एक तो, तो एग्जाम्पल तो दीजिए। अब इतना पुष्टि किया है तो कुछ तो तर्क हो गया।
लार्जेस्ट हम फाइव नंबर पे आ गए हैं पहले इकोनॉमिक्स में, एक
किस चीज़ में फिफ्थ नंबर, कौन से इकोनॉमिक्स में फिफ्थ में आए हैं? जीडीपी में, जीडीपी में फिफ्थ में हम आए हैं।
जी जीडीपी में भाई,
हमारा क्या है ना इकोनॉमिक्स सर, बहुत चीज़ें होती हैं इकोनॉमिक्स में, फिस्कल डेफिसिट भी होता है इकोनॉमिक्स में, जीडीपी भी होता है।
इकोनॉमिक्स में, इकोनॉमिक्स में। पूरा कंट्री इकोनॉमिक्स में है।
यही बात हम कर रहे हैं सर, कोई पुष्टि नहीं कर रहे हो आप। कौन सा पूरा कंट्री का इकोनॉमिक्स में, इकोनॉमी में जीडीपी भी होता है, पर कैपिटा इनकम भी होता है, जीडीपी में फिस्कल डेफिसिट भी होता है।
पुष्टि भाई कितना याद करेंगे पुष्टि,
कौन सी चीज़ में हम पांचवें नंबर पर आए हैं?
अरे पूरे इकोनॉमिक्स में आ गए हैं भाई, और क्या।
अरे भाई साहब, आप इंजीनियरिंग के ही स्टूडेंट है, इकोनॉमिक्स के मत बनना, मेरी राय। जी बाबू जी, आप इधर आइए ज़रा।
देखिए देखिए मुझे एक चीज़ लगता है कि आप बस आप मोदी जी के साथ नहीं है।
अरे भाई साहब, यहाँ पर जो मोदी जी की निंदा कर रहे हैं हम उनसे भी सवाल पूछ रहे हैं।
मुझे पूरा पूरा बस यही लगा कि आप मोदी जी के विपक्षी हैं।
हम जो मोदी जी जो मोदी जी की निंदा कर रहे हैं हम उनसे भी सवाल कर रहे हैं, जो मोदी जी के, हाँ, तो जो मोदी जी के साथ है उनके भी हम सवाल करेंगे।
सवाल तो करेंगे, मीडिया वाला तो सवाल तो करना ही आपको।
अब ये अब अरे भाई साहब, हम निष्पक्ष हैं, हमसे ये सब मत पूछे हम किसके साथ हैं।
आप किसके साथ हैं? नहीं नहीं नहीं, पर्सनली पर्सनली मीडिया के साथ नहीं पूछ रहे हैं।
हाँ, पर्सनली मैं ये सब कैमरे पर थोड़ी ना बता सकता हूँ किसके साथ हूँ। पर्सनली आप जान गए किसके साथ है तो बातचीत ही कहाँ हो पाएगी। हैं? अब हम बोल दे भाजपा के साथ है, अब हम बोल दे भाजपा के साथ हैं तो सपा वाले बात नहीं करेंगे, अब हम बोलते हैं सपा के साथ हैं तो आप बात नहीं करेंगे।
वैसे वो तो समझ में भी आ ही रहा है ना, समझ में आ ही रहा है वो।
कमाल है, आपसे सवाल पूछ लिया तो आप बोल दिया मोदी जी के खिलाफ है।
नहीं नहीं
ये कोई बात हुई? मीडिया का काम नहीं है सवाल पूछना।
नहीं, सवाल पूछिए, सवाल पूछिए।
हाँ, हद है, सवाल पूछ लिए तो मोदी जी।
लेकिन अब ऐसा
अब तुम तो ना मतलब वो जो कि इसको क्या कहते हैं आजकल हर जगह, मतलब अगर बस सरकार, हाँ
देखिए मेरा वोट तो भाई अभी भी जो अभी चल रहा है मेरा वोट मोदी जी को है।
हाँ, चलिए, बहुत बहुत मुबारक आपको। आप बिल्कुल वोट दीजिए मोदी जी को, बस ये मत इल्ज़ाम लगाइए हमारे ऊपर कि हम किसी के पक्ष या खिलाफ हैं। हम सवाल पूछेंगे, ये मीडिया वालों का काम है, ठीक है?
ठीक है ठीक है।
हाँ, और ख़ासकर कि सरकार से सवाल पूछना ही मीडिया का सबसे बड़ा काम है। चलिए आप इधर आइए, हम बाबूजी से बात करेंगे। जी बाबूजी नमस्कार, क्या नाम हुआ जी?
नमस्कार, हमारा नाम हरिद्वार साहब है,
हाँ जी, हरिद्वार साहब आप इसी गांव से हैं?
मैं इसी गांव से।
जी हरिद्वार साहब, चुनाव आ रहा है, थोड़ा सा बताइए, आपने तो बहुत सरकारें आती हुई जाती हुई देखी हैं, अभी दस साल से क्या रुझान रहा है आपके?
हम्म। अब ये तो हम इस में नहीं रहते हैं, हमको नहीं रहते हैं।
ठीक है, आप राजनीति में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते। हाँ हाँ, तो वो बताइए फिर वोट कहाँ दे रहे हैं इस बार?
वो एक वोट देना है, दे देंगे, दे देंगे मोदी जी को, क्या करना है
ठीक है, तो आप मोदी जी के साथ हैं। हाँ जी,
हमको, क्या मतलब है देश दुनिया से।
तो वोट किस हिसाब से करते हैं आप?
अब हम लोग देखिए, हम लोग नौजवान नहीं हैं कि हम ये पार्टी में है वो पार्टी में है।
हाँ जी। हाँ, तो ये ज़रा समझाइए मुझे।
बोलिए।
तो आप जो कह रहे हैं कि आप वोट दे देंगे तो किस आधार पर वोट देते हैं, मैं ये समझना चाहता हूँ।
देखिए ये आधार पूछो तनी रवा तो ये गड़बड़ बात मत पूछिए हमारा से।
हम्म। अच्छा।
हम जौन पूछत तनी रुआ कहत तनी हम साफ रुआ के कह देनी।
हाँ,
एकरा बाद रुआ जौन इच्छा करे अपना मीडिया में डाल दे।
समझे नहीं हम। हाँ।
अब जितना रुआ पूछो उतना हमारा पहले दिमाग नहीं है कि हम तार जवाब दें।
अच्छा। अच्छा, चलिए इतना हमको मिल गया आपसे, बहुत बहुत धन्यवाद। जी बाबू जी, आपका क्या नाम हुआ?
चनरदेव।
हाँ जी।
चनरदेव चौधरी।
अच्छा देव जी, क्या करते हैं आप?
गिरहतिये करीले लगान पर ले लेके खेत।
हाँ जी, अच्छा, खेतों में। तो बताइए कैसा रहा है दस साल?
दस साल सब ठीके बा।
सब ठीक है। हम्म, किस तरह से ठीक रहा? मजदूरी बढ़ा या महंगाई ठीक रहा या गल्ला मिल रहा है?
हाँ, सब ठीके बा।
गल्ला मिल रहा है, उससे मदद मिल रही है गल्ले से।
हम्म।
हम्म, गल्ले की कई लोग बात करते हैं, पाँच किलो जो मिल रहा है।
हाँ, सब ठीक बा।
अच्छा, कहाँ वोट कर रहे हैं?
देखी वोट तो हम कतही देब बाकी होई कि दिही साइकिलिए पर। कतही हम देब बाकी उ तो कहे वाला कही कि देले बा साइकिलिए पर।
ले अभी तो आप कह रहे हैं सब ठीक चल रहा है, लेकिन वोट आपका कह रहे हैं कि साइकिल ही अब ये क्या मतलब?
नहीं
माने उनका कहने का मतलब है
हम कहीं पर भी देंगे तो लोग कहेंगे साइकिल पर ही गया, वो तो हम समझ गए।
हाँ।
तो आपका इशारा भी हम समझ गए आप क्या कहना चाह रहे हैं। तो
बा, बाकी साइकिलिया पर कहे वाला कहो हम काम जहाँ बा तहाँ हम देब।
अच्छा चलिए ठीक है।
एक बात बताइए।
जी जी।
देखिए हम लोग तीन गांव गंगा जी के कटान में है, इस पर कोई
हाँ जी।
कतही देब तो होई कि साइकिल।
का निगाह नहीं है।
हम्म।
लोग निगाह करते हैं और सरकार पैसा देती है, वो पैसा को आधा लोग लूट करके यहाँ से लेकर चले जाते हैं, कोई काम नहीं हो रहा है।
अब मैं अगर आपसे पूछूंगा कि सरकार कह रही है कि भ्रष्टाचार खत्म हो गया, तो ये भाई साहब बगल में बैठे हुए कहेंगे हम मोदी जी के खिलाफ हैं इसलिए पूछ रहे हैं।
मोदी जी के खिलाफ बात नहीं हो रहा है, हम जो पूछ रहे हैं वही हम जो कह रहे हैं उसको आप समझिए।
नहीं नहीं, हम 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 आपसे बात कर रहे हैं। हाँ हाँ, तो हम ये पूछ रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि पैसा खा रहे हैं लोग, गंगा कटान को रोकने के लिए जो काम है, तो क्या भ्रष्टाचार हो रहा है ज़मीन पर?
यहाँ हम लोग सुरेंद्र सिंह के साथ हमेश रहे हैं, अभी है,
हाँ जी। हाँ जी। तो सुरेंद्र हाँ हाँ जी।
इसलिए कि हमारे ये मास्टर साहब जो विधायक थे, और
हाँ जी, तो सुरेंद्र सिंह जी को तो टिकट मिला नहीं ना इस बार?
अरे टिकट मिला चाहे नहीं मिला उनके साथ है हम।
अच्छा, तो किस, समझ नहीं पा रहे हम। <laughs> चलिए
हम्म।
हाँ, तो अब कहाँ है वो?
कहे टिकट नहीं मिला।
नहीं मिला ना, वही हम कह रहे हैं। हाँ हाँ,
नीरज शेखर के साथ में भाजपा में ज्वाइन किए, नीरज शेखर के प्रचार कर रहे हैं।
हाँ जी, तो इसलिए आप नीरज शेखर जी के साथ हैं।
हाँ, वो सुरेंद्र सिंह हाँ वहाँ है।
जहाँ सुरेंद्र सिंह जहाँ सुरेंद्र सिंह जी हैं वहाँ आप उस तरफ हैं।
हाँ, मगर आपको कटान पर ख्याल रखना चाहिए।
ठीक है,
इसको हमसे पूछ रहे हैं, आइए विदा करेंगे तो इसमें आपको कहना चाहिए कि कटान को रोकने के लिए आप लोग प्रयास कीजिए।
हाँ जी।
लुटेरा सब यहाँ जुटा है, हम लोग गरीब आदमी को सब मर रहे हैं।
ये बहुत मज माने नहीं, बहुत महत्वपूर्ण सवाल भी है कटान का, क्योंकि यहाँ पर गांव पूरा उससे डूब सकता है किसी दिन। हाँ
गंगा जी खेदत तारी आ हमनी के पहले पैसा नहीं कि चलो चार लाख नहीं कि एक कट्ठा जमीन ले आई तो हमनी के रोड पर रह जा, दोसर कौन उपाय बा?
हाँ हाँ, ठीक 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 है।
कम से कम ये तीन गांव के बचावे के चाहे चाहे कौनो सरकार हो को।
हम्म हम्म। तो ये बड़ा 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 सवाल है। तब तक अपने मोबाइल से ही कर लो दूसरा, है ना? अच्छा, बड़ा सवाल है इस गांव में और आसपास गंगा जी के कटान का। उस पर अगर रोक नहीं लगाई गई तो गांव काफ़ी दिक्कत में आ सकता है। जी नमस्कार जी, क्या नाम हुआ जी पंडित जी?
नमस्कार। रविंद्र कुमार दुबे।
हाँ जी, रविंद्र कुमार दुबे जी, बताइए चुनाव आ रहा है, क्या रुझान है इस बार?
और रुझान तो देखिए दोनों में है, टक्कर दोनों में है, लेकिन <clears throat> जैसे कि उन्नीस में जो चुनाव हुआ था तो जैसे कि हल्ला हुआ कि पांडे जी जीते हैं, लेकिन अलाउंस नहीं हुआ।
टक्कर है इस बार। हम्म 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 हम्म
अब इस पारी देखिए क्या होता है,
हम्म, पांडे जी के मतलब वो हारने से एक वो, तो क्या लग रहा है इस बार क्या होने वाला है
इस पारी भी देखिए क्या होगा। पांडे जी भी तक पांडे जी भी टक्कर में हैं, पांडे जी भी टक्कर में हैं और नीरज शेखर भी है।
आपको? क्या, हाँ बोलिए बोलिए। हम्म हम्म अच्छा, इस इलाके में काफ़ी वोट्स भाजपा को पड़ा था, इसमें कुछ बदलाव देख रहे हो या लग रहा है वही होने वाला है?
हेलो।
नहीं, बदलाव कुछ होगा, कुछ होगा
कुछ होगा। वो क्यों हो रहा है? वो कैंडिडेट? हाँ हाँ जी।
कैंडिडेट के चलते। ऐसे देखिए आपके यहाँ तो <clears throat> वोट जो गिरता है वो तो कुछ लोग जात पात लगा देते हैं,
हम्म हम्म तो जात पात पर कितना वोट हो रहा है?
तो जैसे कि जहाँ ब्राह्मण होगा वहाँ ब्राह्मण को देगा।
तो ये पांडे जी को जो आप कह रहे हैं वोट कटने वाला है, ये जाति के नाम पर कटने वाला है, फिर बिरादरी के नाम पर?
हाँ, बिरादरी है कुछ, जैसे कि जो सपा वाले हैं उसको भी मिलेगा।
हम्म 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 हम्म
कोई ज़रूरी नहीं है कि राजपूत भाजपा को देंगे, कुछ वोट सपा में भी जाएगा, कुछ लोग भाजपा में देंगे।
हम्म हम्म। अच्छा, आपको लग रहा है राजपूत वोट भी कट सकता है इस बार?
राजपूत भी वोट काटेगा भाजपा को, ऐसा नहीं है कि प्योर सौ में सौ राजपूत वोट दे देगा।
हम्म हम्म
मुसलमान जो है सौ में सौ नहीं देगा, कोई भी नहीं देगा।
सौ में सौ तो कोई बिरादरी नहीं देता है। हाँ जी, कोई बिरादरी नहीं देता है।
मान देने कि मुसलमान कुछ बीजेपी को देंगे, कुछ पांडे जी को देंगे, यही तो होता है राजनीति में, ये लोकतंत्र है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हमारा मत ये है कि दोनों का लड़ाई है और लोकतंत्र है, लोकतंत्र में सबको बोलने का अधिकार होता है।
हम्म हम्म हम्म
अब आगे की रणनीति देखी जाएगी।
हम्म हम्म। तो ये आप जो कह रहे हैं बिखराव हो रहा है इस बार, ये कितना परसेंट आपके हिसाब, कितना प्रतिशत इस बार आपके हिसाब से वोट किधर किधर कहाँ जा रहा है, ब्राह्मण समाज की अगर बात करें तो?
ब्राह्मण समाज में बात करिए तो जैसे तो आपको बोले कि ब्राह्मण में भी सब ब्राह्मण तो अलग अलग हैं, कोई भाजपा को देंगे, कोई सपा को देंगे, कोई हाथी को देंगे।
वही हम पूछ रहे हैं। हम्म
ये तो हम जाने आप हमारे
नहीं वही हम पूछ रहे हैं, तो आपके हिसाब से कितना प्रतिशत होगा?
वह प्रतिशत का तीस परसेंट मान के चलिए कुछ वोट कटेगा, जैसे कि वोट बंटवारा हो जाएगा।
कि तीस परसेंट किधर? तो तीस परसेंट आप कह रहे हैं पांडे जी, सनातन पांडे जी की तरफ इस बार जा सकता है।
हाँ, पांडे जी का वोट बढ़ेगा इस साल, उस साल भी तो बढ़ा था।
हम्म बढ़ेगा आप कह रहे हैं। हम्म हम्म।
पेपर आप भी पढ़ते हैं, हम लोग भी पढ़ते हैं।
तो ये समझाइए मुझे, जैसे मैं कई बार ये सवाल पूछता हूँ, उम्मीदवार जो होता है, क्या लोग सरकार की नाराज़गी से वोट बदल रहे हैं या बिरादरी के नाम पर वोट बदल रहे हैं?
देखिए आजकल की राजनीति बिरादरी पर भी होती है, जात पात लेके चल देता है लोग।
हम्म हम्म हम्म
राजपूत बोलता है हमारा है तो पंडित जी बोलते हैं हमारा है, मौर्य जी बोलेंगे कि हमारे जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य को देखिए, अभी आजकल पेपर में नहीं ना निकलता है, बंद हो गया, तो वो कितना बोल रहे थे।
हम्म तो हमारा है। हम्म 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 हम्म। ये बड़ी दिक्कत है, लेकिन सब अपनी बिरादरी देखकर कर रहे हैं, विकास देखकर नहीं कर रहे हैं।
हाँ, अपनी अपनी बिरादरी के लेके, मुद्दा लेके।
अपना मुद्दा नहीं देख रहे हैं। हम्म, बिरादरी ही मुद्दा बन गया है। चलिए आगे बात करते हैं। आपने बहुत देर से हमको इंतज़ार करवाया है, आपको क्लोजिंग कमेंट्स करने थे शायद। क्या नाम हुआ?
मेरा अरविंद कुमार पटेल।
हाँ जी, अच्छा, अरविंद जी क्या करते हैं?
अरविंद कुमार पटेल। मैं तभी बीए में पढ़ मतलब बीए कंप्लीट कर लिया इस साल।
बीए कंप्लीट हो गया, क्या प्लान है आगे के?
आगे क्या प्लान है इस सरकार में तो रोज़गार वोजगार कुछ मिल नहीं रहा है।
हम्म
हाँ और जब चार साल वाले भी कर दिए ये लोग आर्मी एयरफोर्स ने भी।
आप सोच रहे थे वैसे अग्निवीर से पहले आर्मी में अप्लाई करने का?
एज ही ख़त्म हो गया था।
हम्म, और इसका अभी दिया था, पुलिस का दिया था अभी जो नहीं, वही हम पूछ रहे हैं।
ये तो रद्द हो गया।
हाँ, ये बड़े बच्चों को तकलीफ़ हुई है इस बार रात होने से।
हाँ दिए थे। हाँ।
हम्म, प्राइवेट वगैरह में नौकरियां खुल रही हैं कोई आसपास, उसमें सुधार देख पा रहे हो?
अभी नहीं गए कहीं पे मैं ही अभी गांव पर ही।
हम्म, अभी गांव पर ही। तो ये बताओ कि जो दो करोड़ जो एक बड़ा वायदा था इस सरकार का, जिसके चलते बहुत सारे, नहीं नहीं हाँ, वही हम पूछ रहे हैं आपसे कि बहुत सारे,
तो हर साल वादे करते हैं भाजपा वाले। बिहार वाले किए तो बिहार वाले तो दिए, टीचर को भी दिए, पुलिस वाले भी रोके हैं।
हाँ नहीं नहीं चलिए चलिए बिल्कुल आप बोलिए आराम से। मैं ये पूछ रहा हूँ कि एक बड़ा वादा किया था कि दो करोड़ नौकरियां साल की देंगे, उसके इर्द गिर्द अपने इलाके में कुछ उसका असर होते हुए देख रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं।
नहीं नहीं, बिल्कुल ही नहीं।
हम्म, और पुरानी सरकारों में क्या ज़्यादा सरकारी नौकरियां खुल रही थी इधर या नहीं?
खुल रही थी ज़्यादा।
अच्छा।
हम्म।
हम्म, पिछले पाँच सात सालों में गांव में कितने लोगों की सरकारी नौकरी लगी है?
हमारे पास ही बैठे हैं, इनको भी लगी।
एक ये बैठी है। हाँ, तो मतलब तो फिर आप मतलब ये पिछले पाँच सात सालों में?
हाँ, और लोग भी है। पीछे नहीं, पिछले नहीं, दस साल पहले।
अच्छा, तो पिछले पाँच सात सालों में नहीं लग रही है।
हाँ नहीं।
योगी गवर्नमेंट जब आई थी उसी समय के हम लोग।
हम्म हम्म, तो तभी लगी थी आपकी जस्ट। हम्म, तो उसके बाद से यहाँ पर क्या एक स्टैग्नेशन आ गया है बिल्कुल सरकारी नौकरियों में?
और ये जब भाजपा सरकार
दो भर्तियाँ बड़ी बड़ी आई हैं, एक अड़सठ हज़ार पाँच सौ थी हम लोग की, एक उनहत्तर हज़ार।
हम्म
उसमें बहुत लोग एम्प्लॉयड हुए हैं, बहुत लोग टीचर हुए हैं अगल बगल के लोग।
हम्म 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 तो कुछ वैकेंसीज खुली हैं, लेकिन उस हिसाब से नहीं जितना आप खुश होते जिससे।
हाँ।
तो बताइए ये फिर कितने साल के हो गए आप?
मैं तेईस साल का हो गया।
तेईस साल के हो गए। तो दूसरी बार वोट दे रहे हो अभी लोकसभा में?
हाँ।
पिछली बार कहाँ दिए थे?
साइकिल को।
इस बार आप साइकिल वाले हैं?
साइकिल को ही। हाँ हाँ।
हैं? क्यों?
क्योंकि साइकिल uttar pradesh में खास तौर से अच्छा ही काम करता है।
अच्छा, बहुत सारे लोग जो साइकिल का विरोध करते हैं वो तो कहते हैं कि साइकिल के समय पर कानून व्यवस्था बहुत ख़राब थी।
इसमें भी तो कानून व्यवस्था सब बहुत ख़राब है।
हम्म, ऐसा क्यों कहते हो?
क्योंकि हमें जहाँ तक लगता है कि साइकिल ही अच्छा करती है।
हम्म, आपको लगता है साइकिल ही अच्छा करती है।
समाज हाँ।
कौन सी चीज़ पसंद है साइकिल की, थोड़ा समझाइए।
पहले तो रोज़गार का सबसे अच्छा है, हर बार आती है।
हम्म, वैकेंसी ज़्यादा खोल रहे थे।
हाँ।
हम्म, और
और भी है।
हम्म, लेकिन आप साइकिल के साथ हैं।
हाँ, साइकिल के साथ हूँ।
अच्छा, ठीक है। जैसे ये नहीं बता पा रहे थे कि ये भाजपा के साथ क्यों है, आप भी <laughs> ज़्यादा नहीं बता रहे साइकिल के साथ क्यों है। कोई नहीं, लोकतंत्र है, अपना अपना मत सबको रखने का अधिकार है।
ये लोकतंत्र है जिसको लड़ाई दोनों में है।
हाँ।
और साल में यह भाजपा की सरकार में साल में यहाँ दो ही महीना काम होता है, जब बांध नदी का दो ही महीना होगा साल में, बाकी दिन कोई पूछने वाला नहीं है कि यहाँ होगा या हर साल इधर ही पानी आता है, हर साल लोग इधर के लोग परेशान थे।
हम्म हम्म, गांव में भी आ रहा है अभी गंगा?
हाँ, हर साल यहाँ पर पानी इतना होता है, इतना पानी होता है।
अच्छा, ये आप बरसात के वक्त की बात कर रहे हैं?
नहीं नहीं, जब बाढ़ का मतलब तीन महीने, हाँ, तीन महीने लोग परेशान रहते हैं साल में।
बाढ़ का वक्त, हाँ वही। हाँ नहीं तो बाढ़ भी तो मतलब वो बरसात के वक्त ही बढ़ जाता होगा ना पानी का वहाँ पर लेवल तब।
हाँ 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 हाँ।
हम्म,
और दो ही महीना काम होता है साल में,
तो फिर करते ही नहीं है बाकी टाइम।
करते ही नहीं है।
लेकिन योगी जी, मोदी जी, योगी जी तो कह रहे हैं हम बुलडोज़र चला दिए हैं भ्रष्टाचारियों के घर पे।
कहाँ चला रहे हैं?
अच्छा, नहीं चला रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं,
मोदी जी कह रहे हैं हम भ्रष्टाचारियों को जेल भेज रहे हैं।
केवल यादव और छोटे छोटे समाज पर बुलडोजर चला रहे हैं, बाकी ये बा, जैसे राजपूत का तो बिल्कुल ही नहीं।
अच्छा, भेदभाव आपको लग रहा है समाज में जो।
हाँ।
चलिए, लोकतंत्र है, हम अपने सवाल पूछते रहेंगे, चाहे जो भी इल्ज़ाम लगे। मीडिया में है, हमको लगता है कि हमारा काम सरकार की 24 घंटे वाहवाही करना नहीं है, लेकिन जो कमियां हैं उनके काम में उसकी पूर्ति करना, उसको ज़्यादा उजागर करना ताकि लोगों का भला हो पाए। क्या चुनाव के नतीजे रहेंगे 2024 के बलिया लोकसभा में, ये तो अभी हमें नहीं पता, लेकिन कुछ ना कुछ जैसे लोग कह रहे हैं, और पिछली बार भी ये ध्यान रखें कि सिर्फ 15,000 के करीब का कुछ फ़र्क था जो जीते थे, और जो इस बार जो सपा के फिर से प्रत्याशी बने हैं पांडे जी, सनातन पांडे जी, 15,000 का ही फ़र्क था। इस बार जो बदला हुआ रुझान थोड़ा सा दिख रहा है, जो लोग कह रहे हैं कम से कम कुछ हद तक पुराने वोट टूट रहे हैं, क्या वो 15,000 की उस जो फासला था क्या उसको भरपाई करने में मदद करेगा या नहीं कर पाएगा, ये तो हम 4 जून को ही जान पाएंगे। तब तक और उसके बाद भी आप जुड़े रहें CCA के साथ। धन्यवाद।